तो आप सोच रहे होंगे कि Pushkar Raj Thakur ने इतने कम टाइम में इतनी सारी कंपनीज कैसे बना ली, एंड उससे भी बड़ी बात है कि वो इतनी सारी कंपनीज को मैनेज कैसे कर रहे हैं। तो इसका सीधा सा आंसर है, इतनी सारी कंपनीज उन्होंने खुद शुरू ही नहीं की। मोस्टली इनमें से जो ज्यादातर कंपनी है उन कंपनीज में Pushkar Raj Thakur ने इन्वेस्ट किया है, जिसके बदले उनको एक इक्विटी मिल रही है एंड एक डायरेक्टर की पोजीशन या फिर को फाउंडर की पोजीशन मिल रही है उस कंपनी में। तो जैसे कि मैं बता रहा था आपको ग्राइनाउ की, वो कंपनी एक्चुअली मेरे दोस्तों ने शुरू की थी जो मेरे कॉलेज में थे, एंड उसके बाद उन्होंने Pushkar Raj Thakur को अप्रोच किया था कि ऐसे ऐसे हमारी कंपनी है एंड आप इन्वेस्ट करना चाहोगे, तो Pushkar Raj Thakur ने उस कंपनी में थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट किया था एंड उनको एक स्पेस दे दी थी ऑफिस के लिए, एंड उसके बदले में Pushkar Raj Thakur को डायरेक्टर की पोजीशन मिल गई उस कंपनी के अंदर, एंड वो ओवरव्यू देखते हैं उस कंपनी का कि कंपनी में सब कुछ सही चल रहा है या नहीं, एंड एक्चुअल में जो मैनेजमेंट वगैरह वो सारा मेरा दोस्त ही करते हैं। बट सिंस उन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी उस कंपनी में, तो जब भी उस कंपनी का कुछ प्रॉफिट होता है तो उसका कुछ परसेंटेज Pushkar Raj Thakur को मिलता है।